हेलो, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel SS classes by Sunita Singh में। मैं हूं सुनीता सिंह। आज हम लोग पढ़ेंगे for all general competition radio सक्रियता यानी Radioactivity. ओके, Radioactivity पर पहला वीडियो मैंने डाल चुक मैंने डाला हुआ है, आप लोग उसे देख सकते हैं। चैनल पे जाएं, आपको वहां से मिल जाएगा, या फिर मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप देख लीजिएगा। देखने से ये फ़ायदा होगा कि वो जो पार्ट है वो थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट था, यानी उसमें थ्योरी ज़्यादा थी, तो थ्योरी को जब आप एक बार ही अच्छे से सुनते हैं ध्यान से तो आपके दिमाग में पूरा सेट हो जाता है, उसके बाद आप कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से पार्ट वन आपके लिए देखना असेंशियल है, देख लीजिएगा उसे, और then आप पार्ट टू पे आएंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। खैर, आगे हम लोग बढ़ेंगे, पार्ट टू आज हम लोग पढ़ेंगे। तो आज हम लोग Radioactivity में पढ़ेंगे Types of radioactivity क्या है, और फिर अल्फ़ा बीटा रेज का क्या प्रॉपर्टीज़ होता है, अल्फ़ा बीटा रेज के इमिशन से क्या इफ़ेक्ट होता है एलिमेंट्स के ऊपर, ये जानेंगे। और ये बहुत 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 महत्वपूर्ण हो जाता है कि अल्फ़ा बीटा गामा का इमिशन जब होता है तो क्या इफ़ेक्ट पड़ता है आपके न्यूक्लियस पर, इसको जानना। ठीक है, एग्जामिनेशन में इससे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, मतलब इंटर लेवल का एग्ज़ाम हो या ग्रेजुएशन लेवल का एग्ज़ाम हो, दोनों ही में ये क्वेश्चन देखा जाता है, और जनरली जनरली ये देखा जाता है कि ये गलत हो जाता है। इसलिए लग जुड़े रहिए मेरे साथ ताकि आप सीख सकें। मैं आपको हंड्रेड परसेंट सिखा दूंगी, आप जुड़े रहिए। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं पढ़ना अपना Radioactivity. ओके, तो Types of radioactivity आप जानते हैं, ये सब आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, बोर्ड में भी हम लोग पढ़ते हैं ये सब, कि रेडियो सक्रियता दो प्रकार का होता है, कृत्रिम रेडियो सक्रियता जिसे नेचुरल Radioactivity भी बोलते हैं, और सॉरी प्राकृतिक रेडियो सक्रियता जिसे नेचुरल Radioactivity कहते हैं, और दूसरा कृत्रिम रेडियो सक्रियता जिसे आर्टिफिशियल Radioactivity भी कहते हैं। ठीक है, तो कृत्रिम, देखिए प्राकृतिक का मतलब क्या होता है, प्राकृतिक, प्राकृतिक तो रेडियो सक्रियता दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक रेडियो सक्रियता जिसे नेचुरल Radioactivity बोलते हैं, और कृत्रिम रेडियो सक्रियता आर्टिफिशियल Radioactivity. ठीक है, तो प्राकृतिक रेडियो सक्रियता क्या है, तो प्राकृतिक नाम से ही क्लियर है कि नेचुरली जो अपने आप होगा, स्वतः स्वयं, जिसमें आपको एक्सटर्नल किसी तरह का फोर्स लगाने का, एक्सटर्नल किसी प्रकार का वर्क करने का ज़रूरत नहीं है, यानी अस्थायी नाभिक। ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है कि जो अस्थायी नाभिक होता है वही रेडियो सक्रियता शो करता है। तो यहाँ आपको ध्यान क्या रखना है कि अस्थायी नाभिक स्वतः विखंडित होते हैं, इसमें Radioactive rays उत्सर्जित होता है, स्वतः विखंडन होता है। बस खाली ध्यान आपको क्या क्या रखना होता है इसमें कि स्व विखंडन कैसा होगा, स्वतः होगा, स्वतः विखंडन होगा और इससे जो विखंडन से जो रेज निकलता है उसको Radioactive rays कहते हैं। बात आ गई समझ में? ये सब सारा पॉइंट आपको याद रखना होता है। तो देखिए जैसे नेचुरल Radioactivity, तो देखिए प्राकृतिक रेडियो सक्रियता में क्या है, यूरेनियम 92 238 कन्वर्ट हुआ थोरियम में, और थोरियम का विखंडन हुआ वो कन्वर्ट हो जाता है आपका प्रोटैक्टिनियम में, ठीक है। उसी तरह से फिर ये कन्वर्ट होके यूरेनियम में कन्वर्ट होता है। और देखिए यूरेनियम 92 92, आज चूँकि इसका क्या है परमाणु संख्या सेम है और परमाणु भार अलग अलग है, इसलिए ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, Isotopes हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या है कि ये प्रक्रिया आगे तक चलता रहता है, ये सीरीज के रूप में चलता रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से प्राकृतिक रेडियो सक्रियता में हम लोगों को एक्सटर्नली कुछ भी वर्क नहीं करना होता है, स्वतः खुद से खुद विखंडित होकर एक नाभिक से दूसरे नाभिक में कन्वर्ट होता रहता है और तब तक कन्वर्ट होता रहता है जब तक कि वह आपका अस्थायी नाभिक में कन्वर्ट नहीं हो जाता है। बात समझ में आ गई? तो देखिए प्राकृतिक रेडियो सक्रियता तो बहुत आसान है, उसी तरह से कृत्रिम रेडियो सक्रियता में कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होता है। कृत्रिम नाम से ही क्लियर है कि आर्टिफिशियल रेडियो सक्रियता है, तो इसमें क्या होगा कि आर्टिफिशियली यानी एक्सटर्नल फोर्स का नीड होगा, यानी एक्सटर्नली आप कुछ डा करेंगे तब जाके ये कन्वर्ट होगा। तो देखिए कृत्रिम रेडियो सक्रियता क्या है, इसमें क्या होता है कि आप किसी भी तत्व पर तीव्र वेग वाले कणों से यानी प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अल्फा कण आदि से प्रहार किया जाता है। यानी किसी तत्व के ऊपर आप क्या करते हैं, तीव्र गति वाले, तेज गति वाले, ठीक है, जो तेज़ी से फास्ट चलता हो, उससे आप क्या करते हैं, किसी किसी भी तत्व पर, एलिमेंट पे क्या करते हैं, आप प्रहार कराते हैं, बम्बार्डमेंट होता है, तो वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ये आपको किसी भी अस्थाई, ये अस्थाई है, ठीक है, अस्थाई नाभिक में, और फिर यहाँ पे एक न्यूट्रॉन भी निकलता है, न्यूट्रॉन भी निकलेगा अस्थाई नाभिक। जैसे देखिए यहाँ मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम पे ये जो आप देख रहे हैं हीलियम टू फोर, इसे ही हम लोग अल्फा कण कहते हैं, ठीक है, यही अल्फा कण का पहचान है। आप लोगों ने रेडियो सक्रिय सॉरी Radioactivity में भी पढ़ा होगा, ऐसे यहाँ पे भी मैं पढ़ाऊंगी जब अल्फा रेज मैं आपको बताऊंगी तब, ठीक है। लेकिन आप जानें कि अल्फा कण का पहचान है कि वो उसका कैसा होता है, हीलियम के जैसा नाभिक होता है, हीलियम टू फोर होता है ना, उसी तरह से अल्फा कण का होता है। जब आप अल्फा कण बहुत तेज़ गति से चलता है तो इससे जब आप बम्बार्डमेंट कराते हैं मैग्नीशियम पे तो ये सिलिकॉन में कन्वर्ट हो जाता है, और जब ये सिलिकॉन फिर ये आपको डिसोसिएट होकर एल्यूमिनियम टू थर्टी सेवन में, एल्यूमिनियम थर्टीन ट्वेंटी सेवन में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ गौर करने की बात आपको याद क्या रखना है कि कृत्रिम रेडियो सक्रियता होती है तो कब होती है, जब आप प्रोटॉन से या ड्यूट्रॉन से या अल्फा कण से प्रहार कराते हैं तब होता है। जैसे इसका और भी आप एग्जाम्पल देखेंगे, सपोज that कि आप देखिए, आपने पढ़ा होगा कि जेम्स चैडविक ने आविष्कार कैसे किया था न्यूट्रॉन का, उसी कैसे किया था, जैसे आपके बेरिलियम पे, बेरिलियम फोर नाइन पे उन्होंने क्या किया, अल्फा कण से हीलियम टू फोर से बम्बार्डमेंट किया तो बना था क्या, carbon C six twelve plus neutron निकला था। ठीक है, तो ये जो आप देख रहे हैं ये प्रोसेस क्या है, जो बम्बार्डमेंट हो रहा है इसके ऊपर, यही प्रोसेस है क्या, कृत्रिम रेडियो सक्रियता, कृत्रिम रेडियो सक्रियता। तो इस तरीके से क्या है, सिर्फ ध्यान क्या रखना है आपको कि किसी भी एलिमेंट पे किसी तेज गति वाले, जैसे प्रोटॉन से आप लिथियम के ऊपर प्रोटॉन से कीजिएगा तो वहाँ भी क्या होगा, बेरिलियम में वो कन्वर्ट हो जाएगा और आपको न्यूट्रॉन दे देगा। तो देखिए उसका एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। तो देखिए लिथियम थ्री सेवन है, इस पे जब हाइड्रोजन एच वन वन, इसी को ना हम लोग बोलते हैं प्रोटॉन, इसे क्या बोलते हैं, प्रोटॉन। तो इससे जब बम्बार्डमेंट किया जाता है तो ये कन्वर्ट हो गया कि इसमें देखिए थ्री और वन ऐड होके फोर हो गया, तो बेरिलियम का नाभिक होता है फोर का, तो बेरिलियम फोर सेवन हो गया और एक न्यूट्रॉन आपके पास मिल गया आपके सामने। तो इस तरीके से जब कभी आप ऐसा कहीं भी देखें कि जिसके ऊपर हाइड्रो ये प्रोटॉन से, ड्यूट्रॉन से या अल्फा कण से बम्बार्डमेंट कराया जा रहा है और वो कन्वर्ट हो रहा है किसी दूसरे नाभिक में, तो आप समझेंगे कि वो प्रोसेस कौन सा हो रहा है, कृत्रिम रेडियो सक्रियता हो रही है, कृत्रिम रेडियो सक्रियता। बस ध्यान आपको इतना ही रखना है कि तेज गति वाले कण से प्रहार किया जाता है। ये हो गया हमारा कृत्रिम रेडियो सक्रियता। अब जो है, जो ज़रूरी है आपको ये जानना कि ये तो मैंने आपको बताया दोनों ही सक, ये रेडियो सक्रिय एलिमेंट के बारे में कि जो नेचुरल रेडियो सक्रिय एलिमेंट होते हैं वह स्वतः उनसे रेज निकलता रहता है। तो उन रेज का नाम क्या है, उसका नाम किसने लिखा, किसने बताया कि इस रेज का ये नाम होगा और किस तरह से ये एक्सपेरिमेंटली साबित हुआ रेज के बारे में, ये सारी बातें अभी आपको जाननी। तो देखिए अब हम लोगों को पढ़ना है Radioactive rays यानी रेडियो सक्रिय किरणें। तो देखिए Radioactive rays के बारे में जैसे ये तो क्लियर हो गया था कि जो रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है, एलिमेंट होता है, वो रेडियो एक्टिव अदृश्य किरणें उत्सर्जित करता है। तो अब यहाँ पे सवाल था कि जो अदृश्य किरणें निकलती हैं उसके नेचर के बारे में जानना, क्योंकि जब अदृश्य किरणें निकल रही हैं तो उसके बारे में आपको जानना चाहिए कि वो कैसी किरणें हैं, उसका क्या उपयोग है, क्या उसका हानि है, ये सब चीज़ जानना। तो सबसे पहले जानना ज़रूरी था कि वो किस नेचर का है। तो इसमें माहिर हैं रदरफोर्ड साहब, आप लोगों ने पढ़ा हुआ होगा नाभिकीय सिद्धांत परमाणु संरचना में मैंने पढ़ाया है आपको।
पर atomic structure for general competition वाले वीडियो में मैंने पढ़ाया है आपको रदरफोर्ड का नाभिकीय सिद्धांत। आप लोगों ने देखा है नाभिकीय सिद्धांत में जिस तरह से उन्होंने वर्क किया था, जस्ट लाइक वैसा ही वर्क यहाँ पे भी किया। एक कैविटी लिया उन्होंने, ठीक है, उसमें क्या है कि ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट डाल दिया और अब यहाँ पे क्या किया कि दोनों तरफ इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड, मतलब प्लस और माइनस वाला फील्ड रखा, ठीक है, और ठीक है, तो जैसे अब क्या है, जब इससे ये जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है इससे अदृश्य किरणें निकली तो ऑब्जर्वेशन में पाया गया कि कुछ किरणें पॉजिटिव की तरफ चली गई, कुछ किरणें निगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हुई। बात आ रही है आपके समझ में? मान लीजिए ये इलेक्ट्रिक फील्ड है या मैग्नेटिक फील्ड, दोनों पे वर्क किया उन्होंने और दोनों में ही इस बात को सही पाया कि अगर इधर इधर कुछ किरणें पॉजिटिव की तरफ आती हैं, कुछ किरणें निगेटिव की तरफ आती हैं और कुछ किरणें ऐसी भी हैं जो सीधी निकल जाती हैं, यानी वो न्यूट्रल बिहेवियर की होंगी, यानी ना उसमें निगेटिव का निगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होने का गुण होगा ना पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होने का। तो रदरफोर्ड साहब ने ये किया है। ये जो एक्सपेरिमेंट आप देख रहे हैं ये किसने किया है? रदरफोर्ड ने। ध्यान रखना है, रदरफोर्ड ने किया है और रदरफोर्ड ने ही इन अदृश्य किरणों को, अदृश्य, ध्यान रखिएगा ऑब्जेक्ट, देखिए कॉम्पिटेटिव लेवल पर जब आप कोई तैयारी करते हैं ना तो आपको ये इस बात का ध्यान रखना है कि एक एक पॉइंट आपका नहीं छूटे, एक एक बात आपने याद रखनी होती है। अदृश्य किरणों को नाम दिया, अदृश्य किरणों को नाम दिया क्या? अल्फा बीटा एंड गामा, ठीक है, अल्फा बीटा एंड गामा। तो ये जो आपको अगर क्वेश्चन मान लीजिए एग्जामिनेशन के अंदर क्या पूछ सकता है कि अदृश्य रेडियो सक्रिय एलिमेंट से निकलने वाली अदृश्य किरणों का नाम किसने रखा अल्फा बीटा गामा? तो रदरफोर्ड साहब ने रखा, रदरफोर्ड साहब ने उसे अल्फा बीटा गामा कहा। तो देखिए यहाँ पे जो अदृश्य किरणें निकल रही हैं उन अदृश्य अदृश्य किरणों के नेचर, उसका क्या यूज है, ये सारा कुछ जानना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कॉम्पिटेटिव लेवल पर इससे भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जो इम्पोर्टेंट डिफरेंस है दोनों के बीच मैं वो आपको यहाँ पे डिस्कस अभी कर दूंगी ताकि आपको याद हो जाए और समझा दूंगी किस तरीके से आपने याद रखना है। तो ध्यान रखिए यहाँ पे एक अंतर तो आपने देख लिया कि जो यहाँ पे मैंने क्या लिखा हुआ है, beta, beta rays. It means क्या कि इस रे में निगेटिव बिहेवियर होगा, यानी बीटा रेज में जो होगा निगेटिव होगा तभी तो वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हुआ। एक नेचर तो आप समझ गए कि बीटा रेज जो होगा यानी बीटा किरणें जो होंगी वो निगेटिव नेचर की होंगी, इसलिए ये पॉजिटिव के तरफ अट्रैक्ट हुई। उसी तरह से अल्फा रेज के लिए, अल्फा रेज किधर अट्रैक्ट हो रही है, निगेटिव की तरफ, यानी कि अल्फा रेज में क्या हुआ होगा, पॉजिटिव गुण होगा, जिसके कारण ये निगेटिव की तरफ चली आई। और गामा क्या होगा, न्यूट्रल, ना पॉजिटिव की तरफ ना निगेटिव की तरफ, यानी आवेशहीन, किसी भी प्रकार का उसमें आवेश नहीं होगा। एक अंतर तो आपने इसी से याद कर लिया। अब इसके बारे में और हम लोग जानेंगे कि इसका वेग कैसा है, पेनिट्रेटिंग पावर कैसा है, इसका यूज क्या है, अल्फ़ा बीटा गामा के इमिशन से फ़र्क क्या पड़ता है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात हो जाएगा आप लोगों के लिए, अल्फ़ा बीटा इमिशन जब होता है किसी एलिमेंट से, रेडियो एक्टिव एलिमेंट से, तो क्या फ़र्क पड़ता है, बहुत ज़रूरी है आपको जानना। एकदम अच्छे से बने रहिए मेरे साथ ताकि आप सीख जाएं आज, ठीक है। तो चलिए हम लोग उसको एक बार ही नोट कर लेते हैं जो मुख्य रूप से जो ज़रूरी है आपको जानना, और उसके बाद फिर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ये देखिए, अल ये Radioactive rays का गुण, अल्फ़ा किरण, बीटा किरण और गामा किरण, ठीक है। इन तीनों का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी है, उसको मैंने यहाँ पे किया है। आप लोग भी इसी तरीके से कर लीजिए समझने के बाद, तो आपको कुछ भी याद करने का, रटने का ज़रूरत नहीं है। सबसे पहला देखिए प्रकृति, नेचर कैसा है उसका। मैंने आपको अभी जस्ट बताया है कि अल्फ़ा किरण जो है अति सूक्ष्म धन आवेशित कण की बनी होती है। यह हीलियम के नाभिक के समान होती है, यानी हीलियम जैसा होता है, यानी हीलियम में दो परमाणु संख्या हीलियम का दो होता है और परमाणु भार आपको चार होता है। उसी तरह मतलब एच ई टू फोर आपने लिखा तो वो किसको रिप्रेजेंट कर देगा, अल्फ़ा को रिप्रेजेंट कर देगा। बात आई समझ में। हीलियम के जैसा उसका नाभिक होता है, यानी इसके नाभिक में वजन होता है। समझ में आ रही बात। मास होता है, मासिव होता है, इसलिए इसको रेज के साथ साथ आप कण भी बोलते हैं, अल्फ़ा कण भी बोलते हैं, अल्फ़ा पार्टिकल भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें मास होता है, इसमें भार होता है, ठीक है। बात आ गई समझ में आपके। उसी तरीके से आगे हम लोग बीटा किरण के बारे में जानेंगे। तो वो क्या है, वो बीटा किधर चला गया, आप फोटो बना चुके होंगे जो मैं मैंने पहले बताया है आपको। तो उसमें देखिए बीटा रेज किधर जा रहा है, आपको धन आवेश की तरफ जा रहा है। तो बीटा रेज अगर धन आवेश की तरफ जा रहा है, it means कि वो ऋण आवेशित होता है, और वो एक तरह से मेनली कहिए तो इलेक्ट्रॉन का प्रवाह है, रिप्रेजेंट करते हैं उसको या तो बीटा माइनस वन जीरो से, ये नहीं है कुछ, ठीक है, बीटा माइनस वन, या इलेक्ट्रॉन को जैसे आप रिप्रेजेंट करते हैं इलेक्ट्रॉन को जिस तरीके से, उसी तरीके से आप इसको भी कर सकते हैं ई जीरो माइनस वन से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब देखिए उसी तरह से गामा किरण के लिए क्या होगा, तो गामा किरण तो आपने देखा कि सीधी निकल गई थी, तो इसलिए उदासीन होती है, similar to X rays, X rays की तरह होती है, ना पॉजिटिव की तरफ ना निगेटिव की तरफ सीधी गमन करती है। तो ध्यान में रखना है गामा किरण क्या है, उदासीन है और सिमिलर टू किसके है, एक्स रेज के है। तो एक नेचर से आपने दो तीन बातें जान ली कि नेचर में पहला हो गया कि धन आवेशित, मतलब आपका जो ये है धन आवेशित होता है अल्फ़ा, और धन आवेश में कैसा होता है, हीलियम के नाभिक के समान होता है। ये याद रखिएगा क्योंकि अभी आगे इसका नीड है आपको, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं।
तो अब देखिए वेग क्या क्या है, वेलोसिटी बोलते हैं उसको इंग्लिश में। प्रकाश के वेग का एक बटे दसवां भाग होता है। बस सिर्फ आपको ये याद रखना है कि ये जो है आपका प्रकाश के वेग का कितना होता है, वन बाई टेंथ भाग होता है। उसी तरीके से बीटा किरण के लिए क्या होता है, यह प्रकाश के वेग का नौ बटे दसवां भाग होता है। इससे एक बात आप यहाँ पे एक और नोट कर सकते हैं कि बीटा जो है, बीटा का जो वेग होगा वो अल्फा से नौ गुना अधिक होगा। बीटा का वेग अल्फा से नौ गुना अधिक होगा, क्योंकि इसका एक बटे दस है, इसका नौ बटे दस है। तो इसको आप ऐसे कर सकते हैं ना, nine into one by ten, तो नौ गुना अधिक होगा। ध्यान रखना है ये सब। सिर्फ आपको क्या याद करना है कि इसका अल्फा का वन बाई टेन है और इसका नाइन बाई टेन है, और गामा का तो प्रकाश के वेग के बराबर ही होता है। यानी देखिए मेन याद किसमें करना है आपको, अल्फा और बीटा का। गामा का, गामा चूँकि न्यूट्रल बिहेवियर का है इसलिए वो सीधा साधा अपना ज़्यादा परेशान आपको नहीं करेगा, ठीक है, याद करने में। तो ये हो गया। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ने सॉरी इसमें क्या है, नेक्स्ट है वेधन क्षमता, पेनिट्रेटिंग पावर। तो देखिए अल्फा किरण का जो होता है वेधन क्षमता कम होता है, क्योंकि इसमें मास होता है, तो जो भारी होगा उसका क्या होगा, वेधन क्षमता कम होगा। इसका वेधन क्षमता पेनिट्रेटिंग पावर यानी किसी को छेद करके बाहर चले जाना, उसको कहते हैं वेधन क्षमता। तो इसको आप रोक सकते हैं, किसी पत्थर जैसा सामान को लगा देंगे आप तो अल्फा रेज को आप रोक सकते हैं। लेकिन इससे अल्फा किरण से ज़्यादा होता है वेधन क्षमता किसका, बीटा का। कारण उसका क्या है, क्योंकि बीटा का जो होता है मास कम होता है, यानी जिसका जो, जैसे कैसे आप लोग समझते हैं कि जो हल्का व्यक्ति जिसका बॉडी वेट कम है वो ज़्यादा तेज़ दौड़ सकता है, है ना। तो, तो ये यहाँ पे वेधन क्षमता हुआ कि किसी चीज़ को पार कर जाना, तो जिसमें मास बहुत ज़्यादा है तो उसका क्या होगा, वो वेधन क्षमता उसकी कम होगी। बीटा का वेधन क्षमता अल्फा से ज़्यादा होगा और अल्फा और बीटा दोनों से अधिक होगा किसका, गामा का, क्योंकि उसका कोई न्यूट्रल है, उसमें तो कोई वेट है नहीं, आपको ये बताया जा चुका है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है आयनन शक्ति यानी आयोनाइजिंग पावर, यानी किसी गैस से होकर जब ये रेज गुजरे तो क्या इफेक्ट डालेगा, उसे कहते हैं आयनन, आयन, आयनन शक्ति यानी आयोनाइजिंग पावर, ठीक है। तो देखिए अल्फा का याद कर लेंगे तो बीटा, बीटा और गामा आप खुद से खुद हो जाएगा। किसी गैस से होकर गुजरने पर उसे आयनित कर देती है, मतलब ये नेचर है कि ये आयनित कर देगी। Ionizing power is hundred times greater than beta and ten thousand times greater than gamma होता है, यानी इसका आयोनाइजिंग पावर सबसे, आप कह सकते हैं कि सबसे अधिक होता है। बीट ये बीटा और गामा दोनों से अधिक होता है किसका आयनन शक्ति, अल्फा का। तो हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा होता है बीटा से और गामा से तो टेन थाउजेंड टाइम्स होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आयनन शक्ति किसका सबसे अधिक है? अल्फ़ा का। अल्फ़ा से थोड़ा आ, कम है बीटा का और सबसे कम है किसका? गामा का। नो आयोनाइजेशन, यानी इतना कम आयोनाइज करता है कि आप उसको नो आयोनाइजेशन के कैटेगरी में भी रखते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आयनन शक्ति का आपने डिफरेंस देख लिया। ये आपको करना ही करना है। ये वाला इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन सा है? ये वेग वाला। बात आई समझ में? ये प्रकृति तो आपको याद ही रहता है, इसलिए क्योंकि प्रकृति हम लोग पढ़ते हैं उस टाइम भी देख लेते हैं कि फ़ोटो के हिसाब से कि किधर गया, ठीक है। लेकिन वेग याद रखिएगा कि अल्फ़ा का वन बाई टेन होता है प्रकाश के वेग का और बीटा का नाइन बाई टेन होता है और गामा प्रकाश के वेग के बराबर होता है। तो नेक्स्ट हम लोगों का है क्या, देखते हैं हम लोग। तो देखिए फोटोग्राफिक प्लेट, फोटोग्राफिक प्लेट पर कैसा इफेक्ट डालता है ये यहाँ पे जानेंगे हम लोग फोटोग्राफिक प्लेट पर। तो देखिए यहाँ पे अल्फ़ा रेज जो है अफेक्ट करता है फोटोग्राफिक प्लेट को, ठीक है। उसी तरीके से बीटा रेज के लिए है affected the photographic plate greater than alpha rays like cathode rays, beta rays produce X rays. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने इसे ऐसे रेड से लिखा है। ध्यान रखना है आपको कि बीटा रेज क्या होता है, अल्फ़ा तो अफेक्ट करता है फोटोग्राफिक प्लेट को, लेकिन बीटा उससे ज़्यादा करता है। अल्फ़ा रेज से ज़्यादा फोटोग्राफिक प्लेट को कौन अफेक्ट करेगा? आपके बीटा रेज करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि बीटा जो है वो कैथोड की तरह, कैथोड रेज जैसे आपका एक्सरे उत्पन्न करता है, कैथोड रेज से ही एक्सरे का आविष्कार हुआ था। जब कैथोड रे का आविष्कार चल रहा था उसी समय स्टडी में एक्सरे बना था, है ना, इसलिए उसका एक्स नाम डाला गया था। तो यहाँ पे क्या है, चूँकि ये बीटा जो है वो कैथोड रे की तरह बिहेव करता है और इसलिए वो एक्सरे प्रोड्यूस कर सकता है, जिसके कारण ये क्या करेगा, आपको ज़्यादा इफेक्ट करेगा किसको, फोटोग्राफिक प्लेट को। ध्यान रखिएगा फोटोग्राफिक प्लेट को सबसे ज़्यादा इफेक्ट कौन करता है, बीटा, गामा उससे कम करता है, और सॉरी बीटा सबसे अधिक करता है और अल्फ़ा उससे कम करता है, और ये तो सबसे ज़्यादा छोटा है, लिटिल इफेक्ट डालता है, बहुत कम इफेक्ट डालता है। गामा का सबसे आसान है, उसको अल्फ़ा बीटा आप ध्यान में रखें, गामा खुद से खुद आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है यहाँ भी effect on zinc sulphide screen. Zinc sulphide मतलब जेड एन एस, ठीक है। जिंक सल्फाइड स्क्रीन पे कैसा इफेक्ट होगा, तो अल्फ़ा रेज जो है वो ल्यूमिनसिटी यानी उसमें एक चमक उत्पन्न कर देता है। जब टकराएगा उससे तो उस जेड एन एस से आपको क्या होगा, वहाँ पर से एक मतलब एनर्जी, एक चमक उत्पन्न होता हुआ दिखेगा। ल्यूमिनसिटी ऑन जेड एन स्क्रीन पर करता है क्रिएट ड्यू टू Due to high kinetic energy. इसका काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होता है, क्यों होता है? देखिए काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो चूँकि मास है इसके अंदर, मास होता है, मासिव होता है, तो मास ज़्यादा है जिसकी वजह से काइनेटिक एनर्जी भी ज़्यादा हो जाता है। तो काइनेटिक एनर्जी इसका ज़्यादा होता है, इसलिए क्या करता है ये जेड एन एस स्क्रीन पे आपके ल्यूमिनोसिटी उत्पन्न करता है। उसी तरह से बीटा रेज के बारे में जानेंगे तो ओबियस है कि बीटा रेज का काइनेटिक एनर्जी कम होगा। क्यों? क्योंकि काइने बीटा का जो है हमारा मास कम है, हल्का है, तो मास कम है तो काइनेटिक एनर्जी कम है, इसलिए जेड एन स्क्रीन पर वो कम इफेक्ट डालेगा, यानी ल्यूमिनोसिटी अल्फा की तरह उत्पन्न नहीं करेगा, कम करेगा। बात आई समझ में आपके? तो काइने क्यों कम करेगा? क्योंकि इसका काइनेटिक एनर्जी ही लो होता है। ये आपको याद रखना है कि काइनेटिक एनर्जी इक्वल्स टू होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो इसके अकॉर्डिंग आप इसको याद करने में आपको आसानी होगी, क्योंकि ये शुरू में ही बता दिया गया है कि मासिव पार्टिकल है कौन, अल्फ़ा, तो अल्फ़ा का काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगा देन बीटा और देन गामा. और उसी तरह से गामा तो चूँकि इसमें मास ही नहीं होता है, इसका कोई ये नहीं है डिफाइन किया हुआ, इसलिए यहाँ पे क्या है, have very little effect on the Z N S screen, बहुत कम इफेक्ट डालता है ये जेड एन एस स्क्रीन पे, यानी जिंक सल्फाइड स्क्रीन पे इसका बहुत कम इफेक्ट होता है। तो इस तरीके से जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी आपके कॉम्पिटेटिव लेवल के लिए जो बहुत ज़रूरी था, अब आप देखिए यहाँ पे जो मैंने आपको nature wise alpha beta gamma का डिफरेंस बताते हुए बताया है, उसमें सबसे ज़्यादा पूछा जाता है प्रकाश के वेग वाला, कि अल्फ़ा का वेलोसिटी प्रकाश के वेग का कितना होता है, तो वन बाई टेंथ होता है, बीटा का नाइन बाई टेंथ होता है और गामा का सेम होता है। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत सारा क्वेश्चन निकल कर सामने आता है आपके, तो आपको इसकी प्रैक्टिस कर लेनी है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे तो इस तरीके से आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या जाना, टाइप्स ऑफ Radioactivity जाना, उसके उसमें जो जो मेन पॉइंट्स था उसको डिस्कस कर लिया हम लोगों ने, और टाइप्स ऑफ Radioactive rays जाना, Radioactive rays का कैसे अभी किसने नाम रखा, ये सब सारी बातें आपने जान ली हैं। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही रहेगा। आगे के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे आपका रेडियो एक्टिव विखंडन जब होता है तो क्या फ़र्क पड़ता है उसके बारे में, यानी उसका टॉपिक होगा आपका रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन, यानी रेडियो एक्टिव विखंडन, theory of radioactive disintegration या रेडियो एक्टिव विखंडन का थ्योरी, यानी उसके होने से क्या फ़र्क पड़ता है। तो अगले क्लास का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग अगर कॉम्पिटेटिव लेवल पर एग्जाम देने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। जैसे ही वीडियो डालूंगी मैं सबसे पहले आपके पास तब वीडियो पहुंच जाएगा।
और लाइक शेयर तो बिल्कुल ही कर दें। हाँ, और कोई भी प्रॉब्लम थ्योरी पढ़ने के बाद, इस थ्योरी को आपने देखा, मान लिया सपोज कि कुछ अच्छा नहीं लगा आपको या कुछ समझ में नहीं आया आपको, देन कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि अगले लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले उस प्रॉब्लम को मैं दूर कर दूंगी और देन आफ्टर हम लोग आगे का पढ़ाई करेंगे, क्योंकि अगर आपके अंदर कोई प्रॉब्लम रह गया तो आगे समझना मुश्किल हो जाता है। तो इसी शब्दों के साथ आज का लेक्चर हुआ समाप्त। मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।